किसमत का मारा ये बेचारा दोस्तों इस वीडियो में हम आपको मिलवारे जा रहे हैं कुछ नमों के पर साथ छोड़ दिया और उनकी बाद किसमत की कहानी दुनिया भर में फेमास हो गाई साल 2018 की शुरुआत है भाईया साइबेरिया में रहने वालों के लिए लौटरी जैसी थी वो शुरुआत जिनके हाथ एक खजाना लगया था वो भी एक रनवे पर दरसल इस रनवे पर जा रहा है कारगो प्लेन से सोने के ब्रिक्स गिर गए थे ये प्लेन नौ टन सोने के होगा इसका अंदाजा लगाना बहुत मुश्किल है क्योंकि प्लेन ने टेक आफ करते डाइम उसने रनवे पर कई सारी सोने की ब्रिक्स गिरा दी जिससे ये रनवे सोने की तरह चमकता नजर आ रहा था प्लेन में सोने के लावा चांदी हीरे और प्लाटिनम था प्लेन मे ये भी बताये कि प्लेन के सर्विस कर रहे है टेक्नेशन ने सही से दर्वाजा बनने ही किया होगा अब गलती चाहिए किसी की भी हो आम लोगे ने ताम मौच कार दी किसमत का क्या है भाई ये अच्छी हो तो आपको हीरो बना जिती है और खराब हो तो पल भर में हीरो बन जाते है भाई साब कह रहा हूँ अब लिफ्ट में कौन फसना चाहेगा क्योंकि कई बार इससे निकलने पर टाइम लग जाता है हो सकता है कि आप तुरन निकल जाए और हो सकता है कि एक गंडे बाद निकल पाए लेकिन न्यू योर्क में रहने वाली एक महिला को पूरे तीन दिन जिया तीन दिन लिफ्ट नाई तो इसके बास मुबाइल फोन था और नाई लिफ्ट में सैल बॉक्स था और तो और लिफ्ट में कोई अमर्जेंसी बटन में नहीं था जिससे किसी से मदद मागी जा सकी इन लिफ्ट दूसरे और तीसरे फ्लोर के बीच भराब हो गई थी यह महिला तब तक फसी रह चाल लिए चलो कम सका महिला की जान मजगी भई या इसमें खोशी बाली बात है तो इस वीडियो को आप लाइक करते फटाफट गाई उस बॉंस डाउन हाउस चार जुलाई को अमेरिका में इंडिपेंडेंस डे की रूपे मराय जाता है और हार कोई इसे बाड़े खोशी स मनाता है लेकिन खोशी मनाने के चक्कर भईया ब्रुकलिन में रहने वाले 30 साल के शक्स ने अपने घर को ही चला मारा यह सब उस एक छोड़ी घलती से हुआ था शक्स ने सुरक्षा बिल्कुल भी ध्यान नहीं रगा दरसल यह जो शक्स थे वह अपने दोस्तों के साथ आग की कोई ख़वर ही नहीं लगी और जब इसकी नजर आग पर पड़ी तब तक आग भाईया खाबू से बाहर हो चुकी थी उसने आग बजाने की पूरी कोशिश की लेकिन बहुत देर हो चुकी थी घर में लगी आग इतनी बढ़ गई कि आग बढ़ गई के बारा फायर फायर्वाइटर्स की गाड़िया आई थी और साथ फायर फायर्वाइटर्स इसकाम में लगे हुए थे इस आग में लगवख 36,000 डॉलर्स के नकसान हो गया था इस आग के लिए शक्स कोई जिम्मेदा ठेराए गया एक लापर वाई और फिर बरबादी दब बलून बॉय ह इस वीडियो में दिखने वाली अजीब चीज क्या है भईया चले बताते इसके पीछे कानी दरसल भाई साब ये घड़ना 2009 की है जब एक 6 साल का लड़का था फालकान वो लराडो में आई साब क्या करता था आपने घठे वो कायब हो जाता है लोगों वो लगता है वो बड लोग इसकी सक्सेस्फुल लेंडिंग की दुआ कर रहे थे और जब ये वेलू नीचे उत्रा तो इस परिवार का सारा तमाशा लोगों की साबने आ गया दरसल इसके बाबाब को टीवी प्याना था जिसके लिए दोनोड मिलकर टीवी चैनलों को एक रेलिटी शो का प्रिस ब्लून बनाया प्लान था के फैलकन इस ब्लून मोडेगा और ये ख़वर सब को दी जाएगी लेकिन वो बेसमेंट में चुपा रहेगा और आध्य कंटे बाद लोग इसामने सुरिक्षित बारा जाएगा माबाब ने सोचा कि भाईया इससे उनके साइंस बेस्ट रियालि बताया क्यों नहीं कि वो घर में तो इस सवाल पर वो अपने पिता का चैरा देगने लगता है इसके माता पिता को उनकी गलती के लिए 110 दिन जेल की सजा भुगत नहीं पड़ी जी या पूरे देश बर में जो बदरामी हुई थू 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 हूई वो आला है तोक्यो स्टॉक मार्केट फील दोस्तों टाइपिंग के दुरान छोटे मोटे घलती के बारे में जाने वाले है इस गलती से लगबग दो सो पचीज मिलियन डॉलर्स को नुक्सार हुआ था दरसल आपको इंट्रस्ट आ गया इस बात वेरा यह गटना साल 2005 की है इस चैपनीज स्टॉक मार्केट पूरा हिल गया था वा यू उस तार से बताता हो कि जब एक ट्रेडर ने जॉब रिक्रूटिंग कंपनी के छे लाग दस हजार शेर मार्केट नों बेचेने के लिए लिए जिनकी खीमत कॉडियों में थी और घलती से उसने एक शेर की की कीमत शे लाग दस हजार येन लगा दी जो की लगबग पास हजार यूएस डॉलर्स के बराबर होते हैं इसके बाद इस ट्रेडर ने तीन बार ओडर कैंसल करनी कोजिश की लेगिन टोकियो स्टॉक एक्सेंज का कहना था कि वो किसी भी ओडर को कैंसल नहीं कर सकते हैं चाहे वो गलती से ही क्यों ना हो गया है और इसी वज़े से जैपनी सेक्योरिटी कंपनी का दो सो पत्चीस मिलियन डॉलर्स का नुकसान उठाना पड़ा हाना कि इसके बाद वहां के वित्त मंत्राले ने ऐसी गलती तुबारा ना हो इसके लिए कई जरूरी कतम उठाए रॉकेट मे लॉकेट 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 के लिए रेमोट का इस्तमाल गया था और जब रोकेट लॉंच हुआ तो आक की एक लपट तेजी से पहली जिसने इसके केमरे के लेंस को कड़ा दिया वाई साब अलागी लॉंच के दुरान ली गई तस्वीरे बजगी थी तुकि इ तीस साड़ों से नासा के लिए काम कर रहे थे लगेने सब पहली वार हुआ था कि उनके केमरे की यो आलत हो गई थी इस काणी के बाइराल होने के बाद बिल बोर्डर गए थे कि नासा को ये खबरे पसंद कोणी आएंगी लेकिन हुआ इसके उलट नासा नेने काभी प्रो कार एक रेस्टरं के गिराज में खड़ी की थी और जब ये वापस वाँ पहुंचे तो इसके गाजी इस हालत में देखने को मिली हजान दा गया इसके कार पर बरफ की एक चाहदा चल चुकी थी और जैसे इसकार की तश्वीदा बाइदा होने लगी कार के माली की नेसे नि इकाल लिया गया जिसके बाद इसे सर्विस सेंटर लिजाए गया जहाँ इसकी मरम्मत कराई जा सके विमन गिफज अवे लॉट्री वेन कैलिफोर्निया के रहने वाली एमली लीच की जब एक मिलियन डॉलर की लगी तो उनका नाम हार किसी को पता चल गया भी या इनकी बाख डॉलर्स तो अब कहीं नहीं गये लेकिन तो भी उनकी खिस्मत बदल गई और उनकी एक मिलियन डॉलर्स की लॉट्री लग गई लेकिन इनकी परिशानिक कम होने के बढ़ जाती है जनवरी के एक सुबह वो दुकान पर सामान खरीद रही थी और वहाँ दो लोग पह जाती है यह टिकेट दो लाख साथ हजार डॉलर चीतने वाली टिकेट थी एमली बताती है कि एक एक्सिडेंट था और फिलाल वो उस पैसे के लिए लड़ रही है ताकि उन्हें उसका कुछ हिस्सा मिल जाए अब जराइन मोतरबा से मिलीए और कारनामे देखिए जराइन क आप इस लड़की को देखिए और जोरा कमेंट में बताइए कि चल क्या रहा है अजय वीडियो आपको कैसे लागा अपना फीडबेक देखिए और पसंद आया तो चतली से लाइक ठोक दे अपने दोस्तों के साथ शेर करें चाहिए वीडियो को अगला पार्ट देखना तो कमेंट करें नेक्स पार्ट दन्यवाद